फॉरेस्ट गार्ड भरती की लिखित परिक्षा की तयारी के लिए आज हम सॉल्व करने वाले हैं UK SSSC का एक प्रीवियस एक्जाम पेपर अब देखिए इसको सॉल्व करने का मोटिव क्या है हमारा इसका रीजन क्या है हमारा कि हम इसको सॉल्व करें तो इसका रीजन ये है कि चाहे हम किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले तो हमें जरूरी होता है कि उस exam का हमें syllabus पता होना चाहिए कैसा syllabus है वहाँ पर किस तरह के question वहाँ पर पूछे जा रहे हैं और हम इस से ये भी हमें idea आ जाएगा कि जो अभी अवरतमान में हमारा जो आयोग है UK SSC है वहाँ किस प्रकार के questions पूछ रहा है और किस label के questions पूछ रहा है और किस तरह से वहाँ अलग-अलग parts जैसे उत्राघंड और हिंदी और इस तरह से सामन्य ग्यान किस प्रकार से इनके questions को put कर रहा है और कहां से put कर रहा है तो इससे हमें यहाँ पर help मिलने वाली है तो दोस्तो आपको सरिफ यह करने है कि हमारे साथ बने रहना है और वीडियो को अंत तक देखना है और हमारे साथ साथ इस question paper को solve करना है और जो धिरे-धिरे हम आगे भी बहुत सारे question paper solve करेंगे नए model papers आपके लिए provide करेंगे तो आपको हमारे साथ बने रहना है और अभी अगर चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी आपको subscribe कर देना है और साथ में bell icon को फिर tap कर दें क्योंकि इससे आपको notification प्राप्त हो जाएगा तो ज़्यादा देर न करते हुए आज के इस question paper को सुरू करते हैं मैं आपसे अपक्षा करूँगा कि आप साथ साथ इस question paper को मेरे साथ solve करते जाएगा और last में आप अपना जो score है उससे हमारे comment box जो है वहाँ पर आप mention करिएगा जिससे कि आपको खुद पता चल जाएगा कि आपको अभी कितने तयारी करने की आवश्यक्ता है और आपने अभी कितने तयारी कर ली है और इस तरह से मुझे भी पता चलेगा कि आप मेरे साथ बने हैं तो चलिए पहला question सुरू करते हैं पहला question है निमलिखित मैंसे कौन सा योगरूड है तो कौन सा सब्द योगरूड है पांदान, महासय, अलौकिक और खटमल तो सबसे पहले ये योगरूड क्या होता है ये योगरूड वे सब्द होते हैं जो योगिक तो होते हैं लेकिन इनका जो अर्थ होता है वह विसेस होता है मत्तब कि योगी का मत्तब क्या हो गया कि जो दो अलग-अलग सब्दों से मिल करके बनावा होता है लेकिन उसका क्या होता है एक विसेस अर्थ होता है इसलिए उसे बूल दिया जाता है योगरूर तो यहाँ पर हमारा option जो है वहाँ D सही होगा जो खटमल है वहाँ योगरूर सब्थ है उधारण के लिए जिसे पीतामबर हो गया आपका जलज, लंबोदर, दसानन, दसरत ये सब के सब क्या है योगरूर सब्थ के उधारण है अगला question है अधुरा ग्यान भयंकर होता है के ये सही लोकोति क्या है तो अधुरा ग्यान भयंकर जो होता है उसको बोला जाता है नीम हकीम खत्रा जान का अर्थ होता है अयोग्य से हानी होना अयोग्य से जो अयोग्य व्यक्ति है उससे कुछ न कुछ क्या हो जाती है हानी होती है इसलिए यहाँ पर कहा जग्या है अध भोजपुरी संबंदित है तो भोजपुरी संबंदित है बिहारी भासा से अगला क्वेशन है अबलों नसानी अबलों नसे हों राम किरपा भवनिशा सिरानी जागत हवे नडसे हों इन पक्तियों को किस कवी के द्वारा लिखा गया है तो ये कवीता लिखी गई है तुलसी जास जी के दुवारा अगला question है चंद सास्त्र प्रणयताओं ने चंद के निम्न भेद किये हैं तो कितने भेद हैं चंद के तो आपने पड़ा होगा तो चंद के हैं तीन भेद तीन भेदों में वर्निक चंद हो गया मात्रिक चंद हो गया मुक्तक चंद हो गया ये चंद के तीन अलग-अलग भेध हैं तो यहां हमारा option B सही हो जाता है अगला question है O का निर्मान कैसे हुआ है तो O का निर्मान हुआ है O प्लस O से या O प्लस O से जो बनता है वो बनता है O तो यहां पर हमारा option A सही हो जाएगा अगला question है भासा की सबसे छोटी इकाई क्या है तो भासा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण वर्ण जो होता है उसे ध्वनी भी कहते हैं तो जो ध्वनी होती है ध्वनी से मिलकर के बनता है अक्छर अक्छर से मिलकर के बनता है पद या सब्द और सब्द से मिलकर बनता है पदबंध और इनके बाद उससे मिलकर बनता है उपवाक्या और उपवाक्या से मिलकर बनता है क्या आपका वाक्या ठीक है तो यहाँ पर सबसे छोटी एकाई हो गई वर्ण और इस तरह से थोड़ा बड़ी सबसे बड़ी एकाई हो गई वाक्या अगला question है बच्चों को सुलाने के लिए गाया जाने वाला गीत कौन सा है तो हमने ये question तो बहुत easy है तो यहाँ पर लोरी है लोरी बच्चों को सुलाने के लिए गाया जाती है तो यहाँ पर option c सही होगा अब आते हैं question no 9 पे तो question number 9 है मतवाला पत्रिका का संपादन किस ने किया था तो मतवाला जो पत्रिका है यहाँ इसका संपादन किया था निराला जी ने तो यहाँ पर हमारा option C सही होगा question number 10 है महादेवी वर्मा का जन्म कब होआ था तो देखिये यहाँ पर हमारे जो कवी हैं कवीत्रियां हैं इनके जन्म के बारे में इनके जन्मस्थान के बारे में भी आजकल आयो question पूछ रहा है तो हमें ये बात भी ध्यान देनी है तो यहाँ पर answer हमारा है option number D 1906 में महादेवी वर्मा जी का जन्म हुआ था ये एक बहुती सुप्रशिद कवीत्री है अगला question है जो नाटक में अभिने करे उसे कहा जाता है वैसे तो यहाँ पर confusing है कि नाटक कार कहा जा सकता है या अभिनेता भी उसे कहा जा सकता है लेकिन यहाँ पर हमारा option D सही है तो उसे अभिनेता कहा जाता है अगला question है बादल गर्जो फेर फेर घोर गगन धारा धरो इस इन जो पंक्तियां है ये पंक्तियां किस ने लिखी है इनके रचनाकार कौन है तो ये पंक्तियां लिखी है निराला जी ने अगला question है परवत संघ्या का भेद बताईए तो ये परवत है यह कौन सी संघ्या है तो जो परवत है यह है जाती वाचक संघ्या परवत एक जाती को रिप्रेजेंट करता है प्रस्तूत करता है इसके बाद विभिन क्या होते है जो हमारे परवतों के नाम हो सकते है तो यहाँ पर ये एक जाती को प्रस्तूत करता है अगला question है वाक्य भासा की संपूर्ण सार्थक इकाई है तो देखिए यहाँ पर अलग-अलग option के इस पर काट के दिये गए है सही, आंसिक सही, आंसिक गलत और पूर्ण गलत देखिए यहाँ पर कन्फ्यूज हो सकते हैं लेकिन नहीं हमारा जो वाक्य होता है वहाँ भासा की संपूर्ण सार्थक इकाई होती है तो इसलिए हमारा सिदे-सिदे option A बिलकुल सही answer होगा अगला question है हिंदी सब्द कोष्ट में चो जो है अक्षा जो है वहाँ किस वर्ण के बाद आता है यहाँ पर question थोड़ा घुमा है वैसे तो हम नॉर्मली अगर देखे तो सब्द कोष्ट में हो के बाद चो आता है यह अक्षा आता है लेकिन यहाँ पर option का इस question का answer को दिया गया है को क्यों दिया गया है क्योंकि जो चो बनता है वहाँ बनता है को और सो से तो इस तो से इसलिए यहाँ पर इस को को इसने answer माना है अब question number 16 है कि वाक्य को पढ़ने या बोलने में जो थोड़ी देर का ठहराव आता है उसे क्या कहते है उसे क्या कहते है उसे कहते है अलप विराम जब क्या कहते है कोई वाक्य बोलते है उसके बीच में थोड़ा रुकते है तो उसे अलप विराम कहा जाता है अलप विराम को आप कैसे represent करते हैं ऐसे इसको लिखते हैं जबकि इसी चिन्मों से एक और question आजाता है में हम बहुत बार confused होते है तो अर्द विराम कैसा होता है अर्द विराम इस तरों का कुछ ऐसा होते है ठीक है तो यह हो गया आपका अल्प विराम और यह हो गया अर्द विराम यहाँ पर अल्प विराम answers होगा अगला question है बादल राग कविता के रचयता कौन है तो बादल राग कविता की रचयता भी हमारे निरालाजी है तो यहाँ पर निरालाजी से related भहुत सारे question पूछेगे हैं इस पेपर में अगला question है का के की किस कारक का कारक चिन है तो हम जानते हैं इसको कि जो का के की है वहाँ संबंध के लिए होता है जबकि हमारा कर्म किसके लिए होता है कर्म के लिए होता है को और आपका कर्ता कर्ता के लिए क्या होता है कर्ता ने कर्म को करन से आपने यह पढ़ा होगा तो इ के लिए और संबंद के लिए हो जाता है का के की तो इस तरह से यहां पर आप्सन डी से होगा अगला क्वेशन है अकल के पीछे लठ लिए फिरना मुहाबरे का अर्थ क्या होगा अकल के पीछे लठ लिए फिरना मुर्खता करना कहलाता है तो यहां पर यह मुर्खता करना हो लाएगा अगला question है कि आदिकालीन रचनाकार जगनिक की रचना का क्या नाम है तो यहाँ पर जो परमाल रासो है वह जगनिक जीने लिखी है अगला question अब उत्राखंड से related आते हैं 20 question उसने पूचे हैं हिंदी से अब यहाँ पर उत्राखंड से related वहा question पूच रहा है तो सबसे पहला question है कि पमारवंस का सस्तापक कौन था तो पमारवंस का सस्तापक था राजा कनकपाल अगला question है निम्रिखित मैंसे कौन सा ताल उत्राखंड के रहस्य ताल के नाम से जाना जाता है तो रहस्य ताल के नाम से जाना जाता है रूप कुंड अगला क्वेशन है गडवाल का वहो कौनसा राजा था जिसके समय में गडवाल मुगल संबंद सोहाद्र पूण थे अर्थार गडवाल और मुगलों के बीच में अच्छे संबंद थे वहो कौनसा राजा था तो वहो राजा था हमारा पृत्वी पतिसाह ऐसा राजा था जिसके समय में मुगलों के साथ अच्छे संबंद रहे हैं अगला question है कुमाव रेजिमेंट से सरवपर्थम परमवीर चक्र किसे प्राप्त हुआ तो यहाँ पर option है मेजर सैतान सिंग, मेजर सौमनाद सर्मा, जनरल बीसी चोसी एन जनरल बीसी खंडूरी तो यहाँ पर इनका सही आंसर है मेजर सौमनाद सर्मा इनको पहला परमवीर चक्र मिला है कुमाव रेजिमेंट से पच्चीसवा question है वर्स 1981, 1981 में पारिश्वर गौरड द्वारा वह कौन सी गड़वाली भासा में फिल्म निरमित की गई है तो गड़वाली भासा की जो पहली फिल्म थी, जो जगवाल फिल्म है वोही पारिश्वर गौरड जी ने 1981 में यहाँ पर इनकी फिल्म बनी थी अगला question है निम्न मैंसे कौन लोग गायक हैं तो यहाँ पर हम देख सकते हैं सरोजनी के अतुराजी नहीं है और हर सुवन्ती बिस्ट भी नहीं है बचेंदरी पाल भी नहीं है तो हमारा option हो जाता है चंदर सिहां राई जो कि क्या है जौन सारी गायक हैं बहुत famous हैं तो यही क्या है आपर लोग गायक हैं तो option B हमारा सही हो जाता है अगला question है निम्न मैंसे कौसिक समीति का गठन किस मुख्यमंत्री ने करवाया था तो मुख्यमंत्री ने कौन से मुख्यमंत्री ऐसे थे जिन्होंने कौसिक समीति का गठन कराया था तो कौसिक समीति का गठन सुब पहले देख लेता है किस चीज़ के लिए हुआ तो जब उत्राखर्म गठन की बात हो रही थी तो उत्राखर्म गठन के लिए मुख्यमंतरी ने क्या किया कि एक समिति बनवाई जो की देखेगी कि यहाँ राज्ये बनाने लायक है नहीं है या उसकी राजधाने से अगला क्वेशन है टिहरी नगर में सैमियर नाट्य कलब की स्थापना किस ने की थी तो टिहरी में यहाँ पर जो सैमियर नाट्य कलब है इसकी स्थापना की थी भवानी दत उनियाल जी ने तो आप्शन ए सही हो जाता है अगला क्वेशन है निम्लिकित मैसे किस ने हिंदी मैं प्रथम डी लिट उपाधी प्राप्त की थी तो यहाँ पर किसको यहाँ उपाधी मिली थी डी लिट की उपाधी सबसे पहले तो यहाँ मिली थी हमारे जो पितामबर दद बरतवाल जी हैं उनको यहाँ उपाधी मिली थी तो option B सही हो जाता है अगला question है उत्राखंड सरकार के मुख्य सचीव कौन है तो यहाँ पर एक paper थोड़ा सा यहाँ पर जो अभी वर्तमान हमारे मुख्य सचीव है वे हैं उत्पलव कुमारसी हैं तो आंसर हो जाएगा उत्पलव कुमारसी यहाँ पर option में नहीं है लेकिन उत्पल कुमारसी जो ह हैं वे हमारे वर्तमान मुख्य सचीव हैं अगला question है उत्राखंड छेत्र से प्रकाशित होने वाला पर्थम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था तो वह था आपका समय विनोध तो option A सही है समय विनोध जो था वह पहला समाचार पत्र था देवी धुरा का मिला किस महिने में आ होंगे कि जो ये देवी धुरा का मिला है इससे बहुत बार question पूछे जाते हैं इसे पासान युद्ध भी कहते हैं तो यहार सरावन मास में मनाया जाता है अगला question है तेरवी वन रिपोर्ट जो है उसके अनुशार उत्राखंड राचे में कितने प्रतिशत भाग में वन है तो 45.85% जो है इतने छेतरपल पर क्या है उत्राखंड में वन पाये जाते हैं अगला question है उत्राखंड का संस्कृति पोर्टल किस भासा के सरक्षण हेतू विक्षित किया गया तो यहाँ पर कुछ भासाएं हैं हिंदी, संस्कृत, कुमावनी और गडवाली तो जो यह संस् भासाओं के सरक्षण के लिए विक्षित किया गया था तो इसमें option हो जाएगा, option D, उप्युक्त, सभी आते हैं 35 वे question पे, तो जिम कारवेट पार्क को बाग सरक्षित छेतर कब घोशित किया गया था? तो जिम कार्वेट को किया गया था 1973 में इसे बाग सरक्षित छेतर गोशित किया था तो यहाँ जो जिम कार्वेट पार्क है यहाँ फैला है नैनिताल और पौडी में जो यह दो जनपद हैं यहाँ पर हमारा यहाँ पार्क फैला हुआ है अगला क्वेशन है कि मौसमी पसुचारण व्यवसाय निमने मैंसे कौन सी जनपद जाती करती है तो यहाँ पर बोकसा, जौनसारी, भोटिया और थारू तो इन जनपद जाती हों मैंसे जो यह भोटिया जनपद जाती है यहाँ क्या करती है मौसमी पसुचारण व्यवसाय करती है यहाँ जो जनपद जाती है यहाँ हिमालय चेतर की जनसक्या की दृष्टी से सबसे बड़ी जनपद जाती भी है अगला question है SI पध्यती में lens की छमता का मातरख है तो यह एक science से भी question पूछा गया है तो lens की छमता का मातरख क्या होता है lens की छमता का मातरख होता है diopter जिसे D से प्रतरशित करते हैं अगला question है भारत के मानव शंशाधन विकास मंतरी कौन है तो वर्तमान में भारत के मानव संशाजन विकाश मंतरी है प्रकास जावेट करजी अगला क्वेशन है वर्तमान उत्राखंड छेत्र की प्रथम महिला उत्राखंड में छेत्रफल की द्रिष्ट्री से सबसे छोटा जिला कौन सा है तो सबसे छोटा जिला है हमारा चमपावत यहाँ छेत्रफल की द्रिष्ट्री से सबसे छोटा जिला है जबकि सबसे बड़ा जिला कौन सा है वह है चमोली जो चमपावत का छेत्रफल है वह है 176 1766 वर किलोमेटर जब कि जो चमोली का है वो है 830 वर किलोमेटर अगला क्वेशन है चंद राजवंस का राज्य चिन क्या था जो चंद वंस है उसका राज्य चिन था गाय अगला क्वेशन है गगन नारंग किस खेल से संबंदित है तो गंगर नारंग जो हैं वे हैं निसाने बाजी से संबधित अगला question है उत्राखण में कुली बेगार प्रथा के लेखक कौन है तो उत्राखण में ये पुस्तक जो लिखी है वह हो किसना लिखी है ये लिखी है डॉक्टर सेकर पाठक जी ने अगला question है world trade center यहाँ पर एक आतंगी हमला हुआ था तो यहाँ हमला कब हुआ था यहाँ सामन्य अधियन से question पूछा गया है तो यहाँ हमला हुआ था आपका कब यहाँ हुआ था 11 नमबर को तो यह option C से हो जाएगा निमने मैं से प्रायधी प्या भारत की नदी कौन सी है तो इस तरह से इस भाग पर प्रायधी प्या भारत है तो प्रायधी प्या भारत में जो कृष्णा नदी है इस option में यहाँ प्रायधी प्या भारत की नदी है मैंडल ने आनुवन सिक्ता के प्रियोग सबसे अधिक किस पौधे पर किये तो हमने पढ़ा है तो मैंडल ने जो प तो जो परावेगनी किरणे हैं इन परावेगनी किरणों से ओजोन परत हमारे प्रिथिवी की रक्षा करती है भारत का प्रथम रास्ट्रे उध्यान है तो भारत का जो सबसे पहला रास्ट्रे उध्यान है वह है जिम कार्बिट जो नैशनल पार्क है वही पहला रास्ठे उध्यानता भारत का अगला क्रेशन है भारत का लौह पुरुस नाम से कौन जाना जाते हैं आइरन मैन ओफ इंडिया यहो सरदार बल्लब भाई पटेल जी को कहा जाता है तो यह है आइरन मैन ओफ इंडिया अगला क्वेशन है कि 2015 का सरश्वती सम्मान जो है वहो किसे मिला था तो 2015 का मिला था पदमा सचदेव को जबकि 2016 का मिला था महा बलेश्वर सैव जी को और 2017 में मिला है किसको सितांसू यस चंदर जी को तो इस तरह के जो अवार्ड्स है इनसे भी जो करंट के क्वेशन है उनसे भी क्वेशन पूछे जाते हैं तो हम धिरे धिरे ये बातें भी ध्यान रखें कि कहां कहां से क्वेशन पूछे रहे हैं अगला question है कि प्रशिद अर्थसास्त्री मार्षल के अनुसार जीवन के सामन्य व्यवसाय का अर्थ है तो यहाँ पर economics से question पूछा गया है कि जीवन के सामन्य व्यवसाय का अर्थ क्या है तो कृशी उत्पादन व्यापार, रोजगार तो इनके अनुसार जो हैं ये सारे के सारे क्या हैं व्यवसाय हैं तो यहाँ पर option हो जाएगा उपयुक्त सभी अब आते हैं 52 है question पर तो ये क्या है महान संगी तक गया जो अमीर खुस्रों है उन्होंने किस वाध्ययंत्र को बनाया था तो इन्होंने बनाया था सितार वाध्ययंत्र को इसके साथ साथ इन्होंने तबला वाध्ययंत्र को भी बनाया था अगला question है एक दिवसिया अंतरास्टिया मैचों में सबसे पहले 10,000 रन बनाने वाले किर्केटर कौन थे तो वे हैं सचिन 30,000 यह तो हम जानते हैं सबके सब अगला question है इमल्सी करण निम्न मैसे किसके पाचन है तो आवशक होता है तो इमल्सी करण जो है वह किसके पाचन के लिए आवशक होता है यह होता है फैट जो वसा है वसा को पाचन के लिए आवशक होता है अगला question है लार में उपस्तित एंजाइम किसका पाचन करते हैं तो जो हमारे मुह में जो लार होती है वे एंजाइम करते हैं स्टार्च का पाचन तो यह बायो के से question पुछे गए हैं अगला question है एट्स वाइरस रेट्रो वाइरस कहलाता है क्योंकि इसका आनुवनसिक पदार्थ होता है तो जो एट्स में होता है वह आरेने इसमें होता है तो आरेने जो है वह इसका आनुवनसिक पदार्थ है इसलिए इसको रेट्रो वाइरस कहते हैं अगला question है कि मेंधक अनियत तापी होता है क्योंकि मेंड़क अनियत तापी क्यों होता है तो इसमें option हमारे पास दिये गए है तो option A इसमें सही है कि इसके सरीर का तापपान वातावरन के अनुसार बदलता है इसलिए इसको कहा जाता है अनियत तापी नाम से ही पता चल रहा है कि इसका जो ताब होता है वो नियत ने रहता है बलकि changeable होता है बदलता रहता है अगला question है वासेक, टॉमी, एक सल्य क्रिया है किसीछ के लिए है तो यहाँ होती है पुरुसों में गर्व निरोधन है तो यहाँ क्रिया की बनाई जाती है अगला question है हमारे पास reasoning का कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं A, Z, B, Y, D, W, E, V यहाँ पर question mark है और इसके बाद यह है तो हमको यहाँ पर question mark में भरना है तो इस तरह के question करने के लिए हमें A, B जो हमारे यह है इसको Z तक यह बार लिखता है फिर उल्टे में इसको इस तरह से लिख देना चाहिए उसके बाद देखें यहाँ पर A है A से relation है इसका Z का जैकी B का है Y से तो इस तरह से यह D, W से related होगा तो यहाँ पर जो हमारा option है यहाँ पर बीच में कौन सा feedback ने वाला है तो यहाँ पर feedback एगा G, T, H, S तो इस तरह से यहाँ पर option D से हो जाएगा G, T क्योंकि A है एक बाद B और C यहाँ पर छूटा होआ है फिर D, E और F छूटा होआ है फिर यहाँ पर G आएगा अगला question है निम्न मैंसे कौन सी नदी दक्षिन गंगा न जानी जाती है तो दक्षिन गंगा जो है वहाँ गोदावरी नदी को कहते हैं अब यहाँ पर एक reasoning का question है जनक अपने घर से चलना प्राराम करता है एवं दो किलोमेटर उत्तर दिशा की ओर चलता है देखिए इस प्तरों के question को हम किस तरों से solve करना है पहले दिशाओं का ज्यान होना चाहिए तो यहाँ पर north होता है यहाँ पर south और यहाँ पर हम मान ले दिशा की तरफ दो किलोमेटर चल गया है ठीक है अब वहों दाया मुड़ता है तो दाया हाथ की तरफ मुड़ेगा और दाया हाथ की तरफ मुड़ने के बाद यहाँ एक किलोमेटर चलता है एक किलोमेटर चल गया है जनक और उसके बाद वह क्या करता है फिर से दाया हाथ के तरफ मुड़ता है तो दाएं हाथ इस तरफ है तो यह दाएं हाथ के तरफ मुड़ गया और चलने लग गया चलने के बाद यहाँ दो किलुमेटर पूरा चल गया है तो question पूछा गया है कि वह अब किस दिसा में जा रहा है तो आप देख पा रहे हैं कि जनक किस दिसा में जनक जा रहा है साउद दिसा में यान कि दक्षिन दिसा में तो हमारा option C सही हो जाएगा कि जनक जो है वह दक्षिन दिसा में जा रहा है अगला question है यहाँ पर reasoning का कि इस pattern में जो यहाँ पर question mark है यहाँ पर क्या आएगा तो यहाँ पर ज्यादा दिमाग लगाना की ज़रूत नहीं है क्योंकि हम लोग कहीं बार इनको multiply करते हैं divide करते हैं लेकिन कुछ भी नहीं है आपको इस question में ध्यान ये देना है कि जो भी बड़ा अंक है उस बड़े अंक में से छोटा अंक घटा देना है आप देख पाएंगे कि आपका answer बिल्कुल सही आएगा तो देखिए 2 में से 1 को minus करते हैं तो 1 आएगा फिर 6 में से 3 को minus करते हैं 3 आएगा और फिर 5 में से 4 को minus करते हैं 1 आएगा वैसे यहाँ पर बड़ा देखिए 4 में से 2, 2, 6 में से 2, 4 and 8 में से 0, 8 वैसे यहाँ पर भी देखते हैं 7 में से 5 गया 2, 9 में से 3, 6 और 3 में से 1 minus करते हैं तो क्या आएगा 2 तो answer हमारा कौन से सही हो जाएगा 2, 6, 2 तो option D यहाँ पर सही हो जाएगा अगला question है ब्रह्म कमल का वास्तिविक नाम कौन सा है तो ब्रह्म कमल का वास्तिविक नाम होता है ससोरिया ओबोलेटा कुली बेगार प्रथा का अंत कि स्वर्ष हुआ था कुली बेगार प्रथा का अंत हुआ था 1921 में उत्राखंड के प्रथम लोक आयोक्त कौन थे तो उत्राखंड के प्रत्म लोकायुक्त थे नियायमूर्ति, SHA रजा और वर्तमान लोकायुक्त कौन है? वर्तमान में अभी चार साल से उत्राखंड में कोई भी लोकायुक्त नहीं है तो अगला question है पदमस्री प्राप्त करने वाले फारत जो उतराखंड के हैं तो यहाँ पर कौन से व्यक्ति थे तो पदमस्री प्राप्त करने वाले जो उतराखंड छेतर के जो व्यक्ति थे वे कौन थे तो वे थे आपके लक्षमान सिंग जंग पाने जी तो option A से हो जाएग गन्य का सरवाधिक उत्पादन उत्राखन के किस जीले में होता है यो होता है उदाम सिंग नगर में तो आपशन D से हो जाएगा अगरा क्वेशन है निम्न मैंसे किस नरित्य में किसी भी प्रकार का कोई गीत नहीं होता है तो कौनसा निर्तिया ऐसा होगा जिसमें कि घीत नहीं होता है तो वो होता है छोलिया निर्तिया उत्राखन का गांधी के नाम से किसे फुकारा जाता है तो यह कुशन भी बहुत बार पुछा जाता है तो यह है इंद्रमणी बढ़ूनी जी को उत्राखन का गांधी कहते हैं निम्लिखित मेलो में से कौन सा पत्थर मार मेला होता है तो देखिए फिर से वही पासाण युद्ध की बात हो गई तो देवी धूरा का जो मेला होता है उसी को कहते हैं पत्थर मार युद्ध और यह का होता है आपका चमपावज़िले में होता है अगला कर्शन है कि टिहरी दियासत में प्रजा मंडल के सदश्य कौन नहीं थे तो यहाँ पर नागेंदर दशकलानी जी थे शरदेव सुमन थे परिपूर्णानन पैनुरी जी थे लेकिन चिरंजी लाल जी नहीं थे नैनी सेनी हवाय अड़ा कहां इस्तित है तो नैनी सेनी हवाय अड़ा है नहरू परवता रोहन सस्थान कहां है यहाँ है उत्तरकाशी में दहरादून में अंतरास्ट्रिय क्रिकेट मेदान का उद्गाटन कब हुआ था तो यहाँ हुआ था 16 दिसंबर 2006 में तो आप्शन A से होगा नरेंदर नगर का पुराना नाम क्या था तो यहाँ पर यह पुर कि वैन सॉंग ने अपने यात्रा विरतांत में हरिद्वार को किस नाम से पुकारा था या किस नाम से उसका उले किया था तो उन्होंने हरिद्वार को कहा था मो यू लो जलिया वाला बाग हत्या कांड कब हुआ था तो जलिया वाला बाग हत्या कांड हुआ था 1999 में 13 अप देहरादून, हरिद्वार और पॉर्डे जन्पदों में यहाँ विस्तृत है गोर्खों ने कुमावयों पर कभी अधिकार किया था तो 1790 इसपी में गोर्खों ने कुमावयों पर अधिकार किया था निम्कित मैं से एक पंच प्रियाग में संबलित नहीं है तो हम देखेंग थे नर्मदा वचाओ आंदोलन से संबन्दित है तो जो मेधा पाटकर जी है वे नर्मदा वचाओ आंदोलन से संबन्दित है चौफला, तांदी, चाचरी ये निम्न मैं से क्या है तो ये सब के सब क्या है निर्तिय सैलिया है हमारे जो उतराखंड है यहां की निर्तिय सैल अस्तर वो अपनी मकमली घास के लिए जाना जाता है तो जो वेदनी भुग्याल है वह वेदों में का पर प्रवित्र अस्तर है वह वेदनी भुग्याल है भौमपाल गैस तरादसी जो होई-धी वह 1884 में 2-3 दिसंबर में यहां हुई थी तो 2-3 दिसंबर 1984 में यहां भोपाल गैस तरादिशी हुई थी इसमें MIG जो मिथाईल आईसो सायनाइट गैस यहां क्या हुई थी शरावित हुई थी इससे बहुत सारे लोगों की मिरत्य हो गई थी अगला question है उत्तर प्रदेश हिंदी सिस्थान द्वारा वर्स 2015 का सुबद्रा कुमारी चौहान बाल सहित्य समान की सहित्यकार को दिया गया था तो यहाँ दिया गया था आपका डॉक्टर ससी गोयल को यहाँ अपसंसी सही हो जाएगा एक हिम घाटी समुद्र द्वारा अतिक्रमित होने पर क्या कहलाती है कोई हिम घाटी है वहाँ पर समुद्र ने उसका अतिक्रमन कर दिया है तो वह कहलाती है रिया उसको रिया कहा जाता है हिमालय परवस रिंखला निम्न मैं से किस से संबनित है तो हिमालय परवस रिंखला वलित परवत का उधारण है काल का सिमला रेलवे को किस वर्ष में विश्व धरोहर सूची में सम्मिलित किया गया तो इसी 2008 में इस सूची में सम्मिलित किया गया था मानाव विकास रिपोर्ट 2011 की अनुसार मानाव विकास सूची में किस राज्य को सबसे उपर दर्जा मिला था तो केरल जो है वह सबसे विक्सित राज्य माना गया 2011 की मानाव विकास रिपोर्ट की अनुसार स्वेत क्रांती का संबंद किस से है तो हम लोग जानते हैं कि स्वेत क्रांती मतलब यहाँ दुख्द उत्पादन से संबंदित है अगला क्रेशन है घरेलू LPG की लिकेज ग्यात करने के लिए इसमें कौन सी गैस भरी जाती है तो जो इथाइल मरकेपटेन गैस है यहाँ उसमें भरी जाती है इससे जो स्मेल आती है गैस में वो इसी गैस की वज़ाँ से आती है जबकि इसमें प्रोपेन और ब्यूटेन गैस होती है अगला क्रेशन है साइकल पर सवार होकर एक बिक्ती 25 सेकेंड में 150 मीटर की दूरी तै करता है बताए उसकी चाल कितनी होगी तो देखिए यहाँ पर चाल निकालनी है चाल के लिए हमें फॉर्मला पता होता है distance upon time तो distance upon time के हिसाब से हमको distance पता है 150 मीटर और time है 25 सेकेंड तो मीटर पर सेकेंड में हमें पता है तो यहाँ पर हमारा answer आएगा 21.6 किलोमेटर पर आवर तो option B सही हो जाएगा यदि खिलारी टीम तो जहाज क्या तो जहाज किस से related है यदि खिलारी टीम से related है तो जहाज बेडे से related हो जाएगा तो option C सही है निम्न मैंसे विजातिय सब्द को ढूड़िए तो देखिए paper, pen, pencil यह सब क्या है एक जाते कि हैं जब यह स्टेश्ट नरी है यहाँ क्या है विजातिय सब्द यहाँ पर है A का अर्थ यदि जोड़ना है B का अर्थ घटाना है C का अर्थ गुणा करना है तो यहाँ पर इसको solve करने की क्याविधी होती है कि यहाँ पर A, B, C की जगवा पर उन चिन्नों को रख देते हैं तो उसी साब से हमारा answer आजाता है तो रखते हैं 18 into 14 plus 6 minus 16 divide by 4 इस तरह से यह question बनता है तो अब हमको सबसे पहले ध्यान ये देना है कि हमको सबसे पहले dividation करना है फिर multiplication करना है उसके बाद add और उसके बाद minus करना है जब हम इस पूरी process को करते हैं तो हमारा answer आता है 254 तो यहाँ पर इसको पूरे का पूरे को अच्छे से solve करने के बाद यहाँ पर 254 answer आता है तो option B से हो जाएगा निमने स्रेनी में लुब्द सब्द समुवा को ज्याद कीजिए तो देखिए यहाँ पर बहुत easy है यहाँ पर A, B, C, D, E, F यहाँ पर P, Q, R, S, T, U तो यह क्या है इस तरह से बन रहा है तो A, B, C, D, E, F तो क्या हो जाएगा G, H और I तो यहाँ पर option C से हो जाएगा अगला question है इस आकरती में त्रिभुजों की संख्या कितनी है तो इस तरह के questions को solve करने के लिए बहुत easy method है आपको count नहीं करना है और confused नहीं होना है बस आपको करना यह है कि यहाँ पर इनको number दे देना है 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से अगर और भी है तो 6, 7, 8 जो भी है आप क्या कर देना है इन सब को add कर देना है तो 1, 2, 3, 4, 5 इन सब को जोड़ोगे तो आदेगा answer 15 तो आपका option D से हो जाएगा अगला question है अंत question की एक इनसान की खोपड़ी में मौजूद कितनी हड़िया होती है एक इनसान की खोपड़ी में कितनी हड़िया होती है तो एक इनसान की खोपड़ी में होती है 22 हड़िया तो इस तरह से हमने your question paper solve किया उमीद है आपने भी मेरे साथ solve किया होगा और आपको बहुत सारे questions आए होंगे और आपको बहुत सारे confusions भी clear होए होंगे तो इसी तरह से हमारे साथ बने रहिए और अपने जो answer है उनको comment box में भी दीजिए तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद